Hi everyone, welcome back to my channel Shiksha4success। आज हम डिस्कस करेंगे वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि plant morphology से रिलेटेड रहेगा, वो है आपका स्टेम। यानी कि आज के सेशन में हम देखने वाले हैं कि स्टेम क्या है, इसका मेन फंक्शंस क्या होता है, इसके स्ट्रक्चर किस तरह से होते हैं, स्टेम का मॉडिफिकेशन कैसे होता है और इसमें प्रेजेंट आपके डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल और इन एग्जाम्पल का मेन पर्पस, इन सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे आज के इस सेशन में। So without any further delay we start the topic that is stem. Stem की अगर हम बात करें, सूट सिस्टम का एक ऐसा इंपॉर्टेंट पार्ट जिसमें हमने प्रीवियस वीडियो में हमने देखा कि आपका रेडिकल पार्ट से रूट सिस्टम का डेवलपमेंट होता है और उसके ही आपके प्लूम्यूल वाले रीजन से शूट सिस्टम का डेवलपमेंट होता है, राइट। तो इस शूट सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है स्टेम। स्टेम में आप कह सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पे नोड्स और इंटरनोड्स यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, डिफरेंट ब्रांचेस आपकी प्रेजेंट होती है, लीव्स हो गई, बर्ड्स हैं एंड फ्लावर्स हैं, ये सभी आपके सूट सिस्टम का पार्ट है। और इसी सूट सिस्टम के पार्ट में इसका अगर देखें कि मेन फंक्शंस क्या होता है किसी भी सूट सिस्टम का, तो इसका प्राइमरी फंक्शंस है आपके H two O, water, minerals, food, इन सभी का कंडक्शन करना, राइट। और वहीं अगर हम बात करें एसेसरी फंक्शंस की कि किसी भी सूट का एसेसरी फंक्शंस क्या है, तो हम कह सकते हैं कि सपोर्ट करना किसी चीज़ को, स्टोरेज करना, प्रोटेक्शंस, ये सभी बातें हमने रूट सिस्टम में भी सेम चीज़ें देखी थी कि किस तरह से आपका स्टोरेज या सपोर्ट या प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। सेम यहाँ आपके स्टेम के केस में भी हम देखेंगे कि स्टोरेज कैसे करता है स्टेम, सपोर्ट कैसे प्रोवाइड करता है, प्रोटेक्शन कैसे होता है, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कैसे होती है, वेजिटेटिव प्रोपिगेशंस यानी कि रिप्रोडक्शंस की प्रोसेस यहाँ पे किस तरह से होती है, ये सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। सो, यहाँ पे सबसे पहले हम कैटेगरी ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि स्टेम में आपका किस तरह से यहाँ पे बर्ड्स यहाँ पे प्रेजेंट होती है। स्टेम में दो तरह की यहाँ पे बर्ड्स हमें देखने को मिलती है। यहाँ पे हम ये देख सकते हैं कि एक होती है एक्सिलरी बर्ड्स और एक है आपकी टर्मिनल बर्ड्स। अगर हम यहाँ पे बात करें, ड्रॉ के थ्रू हम यहाँ पे आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से आपका, फॉर एग्जांपल ये आपका एक प्लांट्स है, ठीक है, यहाँ पे आपके फ्लावर्स रीजन हो गया और ये आपकी लीव्स हो गए, राइट, ये आपकी लीव्स होगी। अब यहाँ पे जो आपको नोन है कि ये आपका जो रीजन है दिस वन, यानी कि ये जो रीजन है आपके, ये आपका नोन है कि ये रीजन आपका क्या है, नोड्स है। और यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे आपके क्या होंगे, डिफरेंट डिफरेंट आपके एक्सिलरी बर्ड्स यहाँ पे प्रेजेंट है। As you can see in this diagram, यहाँ पे अगर हम इसको इरेज करके यहाँ पे भी समझने की कोशिश करें तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि किस तरह से यहाँ पे आपके एक्सिलरी बर्ड्स यहाँ पे प्रेजेंट हैं, राइट।
और वहीं अगर हम बात करें कि सेकेंड अरेंजमेंट कैसे हो सकता है किसी भी प्लांट के अंदर, तो वो अरेंजमेंट हो सकता है कि इसके एंड पे, यानी कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पे आपके एंड रीजन पे भी आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है, यानी कि ये आपके टर्मिनल बड्स होते हैं। यानी कि सिंगल बड अगर आपको देखिए टर्मिनल एंड पोर्शन पे दिख रहा है तो ये आपका टर्मिनल बड्स हो गए। और वहीं हम कह सकते हैं कि ये आपका एक्सिलरी पोर्शन में भी देखने को मिल सकता है। यानी कि which one is best for us, तो कौन सा आपका कह सकते हैं कि प्लांट के, यानी कि स्पेशली अगर हम कहें कि प्लांट्स के प्रोडक्शन के लिए कौन सा यहाँ पे बेस्ट रहेगा, तो ये आपकी एक्सिलरी बड यहाँ पे बेस्ट होंगी। क्योंकि एक्सिलरी बड्स में आपकी क्या होगा कि एक्सिलरी पार्ट्स में डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे आपके बड्स प्रेजेंट हैं और ये प्रोटेक्शन का काम ज़्यादा करेंगे कंपेयर टू आपके सिंगल, यानी कि जो आपके टर्मिनल बड्स प्रेजेंट है इसके कंपेरिजन में, राइट। सो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि इस तरह से एक्सिलरी बड्स यानी कि मल्टीपल बड्स होती हैं और टर्मिनल बड्स आपकी सिंगल बड्स होती हैं। अब अगर हम बात करें किसी भी सूट सिस्टम के इंपॉर्टेंट फंक्शंस की, तो ये आपका कहीं हद तक रिलेट करेगा आपका रूट सिस्टम की तरह। यानी कि इसका मेन फंक्शंस देखने की कोशिश करें तो सूट का मेन फंक्शंस यहाँ पे क्या होगा, कंडक्शन करता है, वाटर का कंडक्शंस करता है, मिनरल का कंडक्शंस यहाँ पे करना या फिर फूड का कंडक्शंस करना, ये इंपॉर्टेंट मेन फंक्शन होता है किसी भी सूट सिस्टम का। वहीं अगर हम बात करें इसके एसेसरी फंक्शंस की, तो एसेसरी फंक्शंस में हम इंक्लूड कर सकते हैं इसका स्टोरेज, सपोर्ट करना, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होना, या फिर आपका कह सकते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशंस की प्रोसेस होना, ये सभी आपका आएगा एसेसरी फंक्शंस के अंदर, राइट। तो ये हो गया आपके शूट सिस्टम का किस तरह से एसेसरी और मेन फंक्शन परफॉर्म हो सकता है। अब यहाँ पे देखने की कोशिश ये है कि स्टेम के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स हो सकते हैं, किस तरह की स्टेम हो सकती है आपकी। तो as you can see in this कि यहाँ पर आपका किस तरह से स्ट्रॉन्ग स्टेम और आपकी वीक स्टेम प्रेजेंट है। स्ट्रॉन्ग स्टेम में अगर हम बात करें, सबसे पहले जो आपका स्टेम है हमने कहा कॉर्डेक्स। कॉर्डेक्स स्टेम यानी कि जिसको हमने कॉलमनर भी कहा है, इसके बेस्ट एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, तो हमने कहा यहाँ पे आपके प्लम या फिर आपका कोकोनट। अब ये प्लम और जो कोकोनट है इनके स्ट्रक्चर को अगर हम यहाँ पे ड्रॉ करने की कोशिश करें तो यहाँ पर आपका ये कैसी होती है, तो ये आपकी अनब्रांच्ड होती है और अनब्रांच्ड और कह सकते हैं कि ये आपका सिलेंड्रिकल और आपकी कैसी होती है, इरेक्ट होती है, राइट। यानी कि कॉर्डेक्स या कॉलमनर की जो हम बात कर रहे हैं तो कॉर्डेक्स और कॉलमनर कैसा होता है, तो ये आपकी अनब्रांच्ड और इरेक्ट आपकी सिलेंड्रिकल यहाँ पे देखने को मिल सकती है। और एग्जाम्पल प्लम हो गया और आपका कोकोनट्स हो गया, राइट। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपका, नेक्स्ट जो स्टेम आती है स्ट्रॉन्ग स्टेम में, सेकंड कह सकते हैं excurrent stem. Excurrent stem में क्या है कि एक्स करंट स्टेम ये होती है आपकी कोन लाइक। अच्छा, कोन लाइक स्ट्रक्चर अगर हम बनाने की कोशिश करें तो कोन लाइक स्ट्रक्चर किस तरह से बन सकता है आपका, ये इस तरह से आपकी कोन लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिल सकती है।
यानी कि इस तरह का अगर आपने कहीं डायग्राम्स देखा हो, इस तरह की चीज़ें अगर आप देखेंगे तो ये मिलेगा आपको पाइनस में, राइट। पाइनस और इसके साथ साथ ही एक और एग्जांपल हो सकता है यहाँ पे आपका कैसुरेनिया। तो कैसुरेनिया और आपका पाइनस, इन दोनों में आपका क्या मिलता है, आपका एक्स करंट स्टेम देखने को मिल सकती है, राइट। यानी कि कोन लाइक स्टेम इसमें प्रेजेंट होता है। थर्ड वन अगर हम डिस्कस करें, ये है आपका क्लम। थर्ड वन है आपका क्लम, थर्ड वन इज क्लम। अब इस क्लम के एग्जाम्पल की बात करें तो क्लम में आपका क्या-क्या हो सकता है, सो हम कह सकते हैं वीट और आपका बेम्बू, ये आपके क्लम होते हैं। यानी कि इनके अगर हम डायग्राम्स को ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से आपकी नोट्स यहाँ पे प्रेजेंट होंगी डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे, ठीक है। ये पोर्शन आपका नोड हो गया और बीच में यहाँ पे प्रेजेंट है आपका इंटरनोड। यानी कि इंटरनोड अगर हम देखेंगे तो होलो आपको इंटरनोड देखने को मिलेगी और यहाँ पे कह सकते हैं कि ये स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा बैम्बू में, जो कि आपने देखा भी होगा कि अंदर से होलो रहता है आपका और नोड्स रीजन प्रेजेंट होते हैं। सेम वही केस आपका वीट में भी आपको देखने को मिल सकता है। सो ये एग्जाम्पल हो गए आपके क्लम के, राइट। नेक्स्ट वन है आपका एंड द लास्ट वन आपके स्ट्रॉन्ग स्टेम के अंदर, वो है आपका डेलिक्विसेंट। डेलिक्विसेंट स्टेम की अगर हम बात करें सो डेलिक्विसेंट स्टेम आपकी कैसी होती है, राउंडेड सूट सिस्टम होता है। ये राउंडेड सूट सिस्टम किसमें प्रेजेंट होता है, तो ये प्रेजेंट होता है आपका मैंगो में। नेक्स्ट है आपका वीक स्टेम। वीक स्टेम की अगर हम बात करें तो वीक स्टेम में आपके थ्री इंपॉर्टेंट स्टेम यहाँ पे इंक्लूडेड है। फर्स्ट आपका आता है trailer, second one is creepers या जिसको हम रनर्स भी कहते हैं, third one is climbers, right. तो वीक स्टेम की थ्री स्टेम्स में कन्वर्ट होता है ये आपका, थ्री स्टेम में थ्री डिफरेंट पार्ट्स हैं इसके, ट्रेलर हो गया, क्रीपर्स या रनर्स एंड क्लाइंबर्स। इसके अगर एग्जाम्पल की बात करें तो ट्रेलर के अंदर ट्रेलर्स कह सकते हैं कि ये आपका ग्राउंड सरफेस में आपका स्प्रेड रहता है, यानी कि जो भी आपको ट्रेलर्स का आपका रीजन दिखेगा ये आपके सारे के सारे सरफेस पे आपको देखने को मिलेंगे। यानी कि इसका एग्जाम्पल हम कह सकते हैं पोर्टुलेका हो गया और आपका ट्राइडेक्स हो गया। पोर्टुलेका और ट्राइडेक्स ये एग्जाम्पल है आपके ट्रेलर की। वहीं सेकंड है आपका स्टेम आपका किस तरह के हो सकते हैं वीक स्टेम में, तो क्रीपर्स और रनर्स। क्रीपर्स और रनर्स की बात करें तो ये ग्राउंड, ग्राउंड के अंदर प्रेजेंट होता है, राइट। ग्राउंड के कहाँ होंगे, ये अंदर प्रेजेंट होते हैं और ये कैसे होंगे भाई, हॉरिजेंटली प्रेजेंट होते हैं, राइट। ये हॉरिजेंटली भी होंगे और साथ ही हम कह सकते हैं कि ये आपका ग्राउंड के अंदर यहाँ पे देखने को मिलता है, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे आपको कह सकते हैं इसके एग्जाम्पल क्या होंगे, तो दूब घास आपका एग्जाम्पल हो सकता है इसका, दूब घास, राइट। तो यहाँ पे सबसे पहले ट्रेलर के एग्जाम्पल हमने देखा, पोर्टुलिका ट्राइडेक्स हो गया और क्रेपर और रनर का एग्जाम्पल क्या हो गया, दूब घास। और वहीं अगर हम बात करें क्लाइंबर्स की, सो क्लाइंबर्स में आपका आता है ऐसे क्लाइंबिंग सूट्स जिसमें हम कह सकते हैं कि ट्रेंडल की हेल्प से ये आपके क्या करते हैं, क्लाइंब करते हैं। अब इसके अंदर सारी की सारी हमारी क्या कौन सी फैमिली आ जाती है, गॉड फैमिली आ जाती है। गॉड फैमिली के अंदर जैसे हम कह सकते हैं आपका क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड हो सकती है, पंपकिन हो गया आपका, वाटरमेलन हो गया, या फिर हम कह सकते हैं कुकुम्बर हो गए। ये जितने भी आपकी गॉड फैमिली से रिलेटेड जितने भी आपके एग्जाम्पल हैं वो सभी इसमें इंक्लूड किए जाएंगे, राइट। और इसी के साथ ही हम कह सकते हैं ग्रेप वाइन आपका इंक्लूडेड हो सकता है। तो ये सारे आपके क्लाइंबर्स के एग्जाम्पल हो गए। गेटिंग? सो वीक स्टेम में हमने क्या क्या चीज़ें देखी। सबसे पहले हमने देखा trailer, second one is creepers, third one is climbers, right. Next है आपका modification of stem. Modification term को अगर हम समझने की कोशिश करें तो मॉडिफिकेशन मीन्स क्या है कि यहाँ पे आपका कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट जो मेन फंक्शंस जो कर रहा था उसके अलावा जो एसेसरी फंक्शंस हैं वो एसेसरी फंक्शंस आपके क्या क्या हो सकते हैं। तो मॉडिफिकेशन स्टेम में किस तरह से देखने को मिलेगा, तो first of all we divided into a three important categories और थ्री मेन कैटेगरी कह सकते हैं यहाँ पे। फर्स्ट है आपकी underground stem, second one is aerial stem and third है आपका सुबेरियल स्टेम या फिर जिसको हम कह सकते हैं reproductive stem, right. So underground stem में आपकी क्या चीज़ें आएंगी, तो अंडरग्राउंड स्टेम के अंदर फोर डिफरेंट आपके स्टेम्स हैं। पहला है आपका rhizome, second one is bulb, third one is corm और fourth one is tuber, right. So हमने अंडरग्राउंड स्टेम में, अच्छा इनकी एग्जांपल भी आएंगे, सबसे पहले इनकी कैटेगरीज देख लेते हैं भाई स्टेम कौन कौन से इंक्लूडेड है, राइट। अंडरग्राउंड स्टेम में क्या क्या चीज़ें, राइजोम, बल्ब, कॉर्म और आपका ट्यूबर। वहीं अगर एरियल सिस्टम की बात करें तो एरियल स्टेम में आपका क्या क्या चीज़ें आएंगी, एरियल में आएगा टेंड्रिल, हुक्स हो गया, थॉर्न, बल्बिल्स, फाइलोक्लेड और आपका क्लेडोड, राइट। ये हो गया आपके एरियल स्टेम। और लास्ट है आपका सुबेरियल स्टेम या जिससे हम कह रहे हैं रिप्रोडक्टिव स्टेम, तो इसमें आएगा आपका रनर्स, सकर्स, स्टोलन और आपका ऑफसेट, राइट। अब देखते हैं वन बाय वन कि किस तरह से आपके इनके इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल कैसे इंक्लूडेड होते हैं। मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम में सबसे पहले कैटेगरी को देखेंगे underground stem, right. Underground stem की अगर हम बात करें तो अंडरग्राउंड स्टेम में हमने फोर चीज़ें इंक्लूड की, राइट। वो चार स्टेम कौन कौन सी, राइजोम, बल्ब, कॉर्म और ट्यूबर। तो सबसे पहला इसमें आएगा पार्ट आपका राइजोम। राइजोम में आपका क्या क्या चीज़ें इंक्लूड कर सकते हैं, तो राइजोम अगर हम बात करें फ्लैशी स्टेम होती है, ये आपका हॉरिजॉन्टली ग्रो करता है सॉइल के अंदर। तो यहाँ पे आपके नोड्स, इंटरनोड्स, ये सारी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं। तो इसको एक डायग्राम से हम यहाँ पे समझते हैं कि किस तरह का ये आपका स्ट्रक्चर हो सकता है। एक जिंजर को बनाने की कोशिश करते हैं यहाँ पे, ठीक है। आपका इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये एक जिंजर है, राइट। अब इस जिंजर में आपको क्या देखने को मिलेगा, हमने कहा कि ये नोट्स भी प्रेजेंट होती हैं यहाँ पे आपकी, ठीक है, और आपका नोट्स भी प्रेजेंट होगा। तो ये वाला जो पोर्शन हो गया ये इंटरनोड हो गया और ये वो आपका नोड हो गए, राइट। इस तरह से ऊपर आपका कौन सा रीजन आएगा, शूट वाला पार्ट आएगा। यहाँ पे हम कह सकते हैं यहाँ पे शूट वाला रीजन दिखेगा और नीचे हम कह सकते हैं कि ये आपका रूट वाला कैटेगरी आएगी, राइट। तो इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हो कि कंप्लीट जिंजर ये का स्ट्रक्चर किस तरह से यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सूट सिस्टम हो गया, नोड है, इंटरनोड है, रूट सिस्टम यहाँ पे प्रेजेंट है। इस तरह से यहाँ पे टर्मरिक भी इसको ले सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। आप एज्यूम कर सकते हो कि यहाँ पे समझिए बात को कि राइजोम में किस तरह से आपका ये प्रेजेंट होगा, राइट।
नेक्स्ट जो आपका इंपॉर्टेंट कैटेगरी आती है उसके बाद वो है आपकी कौन सी, बल्ब। अगर हम बल्ब की बात करें तो बल्ब से आपके माइंड में एक चीज़ क्लिक होनी चाहिए और वो ये कि बल्ब आप अनियन या फिर हम कह सकते हैं गार्लिक। जब भी आप अनियन या गार्लिक के स्ट्रक्चर को देखेंगे तो वह वैसे आप एज्यूम कर सकते हैं कि बल्ब का स्ट्रक्चर किस तरह से होता है, राइट। तो इस तरह से हम अनियन में भी यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे अगर ड्रॉ करके बनाने की कोशिश करें तो जैसे आपको बल्ब का शेप दिख रहा होता है सेम इसी तरह से आपको एक आपका क्या ये गार्लिक का शेप भी दिख सकता है, है ना। ये हमने एक अनियन बनाने की कोशिश की है यहाँ पे, ठीक है। ये आपका रूट सिस्टम हो गया, ये आपका नीचे रूट सिस्टम हो गया और ये आपका क्या है, आपका ये ट्यूनिक वाला पार्ट हो गया, राइट। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ट्यूनिकेटेड बल्ब जिसे हम कह रहे हैं अनियन, आपका अनियन यहाँ पे कह सकते हैं, जिसको आपका साइंटिफिक नाम अगर देना चाहें तो एलियम्स सेपा, जो कि यहाँ पे ऑलरेडी रिटर्न भी है, एलियम सेपा भी इसे कहा जाता है, राइट। वहीं अगर गार्लिक की बात करें तो गार्लिक आपका जिसका साइंटिफिक नाम है एलियम सटाइवा, यानी कि ये दोनों चीज़ें आपकी बल्ब के अंदर का एग्जाम्पल हो जाएगा। Next one is corm. Corm की अगर हम बात करें सो कॉर्म में हम क्या देख सकते हैं चीज़ें कि ये आपका कैसा होता है, तो ये फ्लैशी स्टेम होती है इसकी भी, ये आपका वर्टिकली ग्रो करता है सॉइल के अंदर। कैसे करेगा, वर्टिकली ग्रो करता है। अब इसमें नोड्स भी प्रेजेंट होते हैं, इंटरनोड्स भी यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। कॉर्म की अगर एग्जाम्पल की बात करें तो इसमें आता है आपका ज़मीन कंद, ज़मीन कंद जिससे कि हम आपका एलिफेंट फूड भी कहते हैं, सोरन भी कहते हैं, और आपको इसे कहा जाता है एमोर्फो फेलस भी कहा जाता है, एमोर्फोफेलस, और आपका सैफ्रॉन भी इसे कहते हैं, सैफ्रॉन जैसे कि आपका कैस, केसर होता है, है ना, क्रोकस सटाइवा जिसे हम कहते हैं। ये सभी एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेंगे कॉर्म के अंदर, राइट। और लास्ट वन इसमें आपका इंक्लूड करेंगे ट्यूबर, ट्यूबर यानी कि पोटेटो, टी पॉट करके आप इसे ऐसे रिलेट कर सकते हैं, tea pot, tuber, potato, right. तो ट्यूबर, पोटेटो, टी पॉट, इस तरह से आप चीज़ें रिलेट कर सकते हैं। सो स्टेम के अंदर जो हमने एग्जांपल यहाँ पे समझने की कोशिश की है, ये है आपका राइजोम के अंदर जिंजर, बनाना, टर्मरिक, है ना। जिंजर का स्ट्रक्चर आपने देखा था, नोड, इंटरनोड किस तरह से प्रेजेंट होती है, फ्लैशी आपका रहता है, है ना, सॉइल के ऊपर ये आपका हॉरिजेंटली ग्रो होता है। बल्ब की बात की थी हमने तो बल्ब हो गया आपका अनियन, गार्लिक, बल्ब की शेप में आपको नजर आया था। कॉर्म की हमने बात की, कॉर्म आपका फ्लैशी स्टेम होती है लेकिन वर्टिकली सॉइल में ग्रो करता है, नोड इंटरनोड यहाँ पे भी प्रेजेंट होंगे। एपिकल बर्ड्स यहाँ पे आपकी लार्ज एपिकल बर्ड्स देखने को मिलेंगे, राइट। तो आपका कह सकते हैं इस तरह से यहाँ पे कॉर्म में ज़मीन कंद हो गया, सोरन जिसको हम कह रहे थे, सैफरन इंक्लूड होगा। और ट्यूबर में हमने कहा कि टी पॉट करके याद कर सकते हैं आप, ठीक है, ट्यूबर यानी कि पोटेटो यहाँ पे इंक्लूड होगा, राइट। ये हो गया आपका अंडरग्राउंड स्टेम। नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट आता है आपका क्या, एरियल। एरियल स्टेम की अगर हम बात करें सो इसमें स्टेम कौन कौन से इंक्लूड थी, तो हमने लिया था टेंड्रिल, हुक्स की बात की थी, थॉर्न की बात की थी, बुलबिल्स की बात की, फाइलोक्लेड और आपका क्लेडोड। तो अब ये किस तरह से स्ट्रक्चर यहाँ पे आपका कंप्लीट वर्क होगा, तो देखिए यहाँ पे टेंड्रिल्स की अगर हम बात करें सो टेंड्रिल कह सकते हैं ये आपकी कॉइल्ड होते हैं, लीफलेस होते हैं, ग्रीन स्ट्रक्चर इनका होता है, यानी कि इनका रोल क्या है भाई? क्लाइंबिंग में इनका रोल है, यानी कि ये आपके कह सकते हैं जो एक्सिलरी बर्ड है उनका मॉडिफिकेशन से हम कह सकते हैं टेंड्रिल यहाँ पे वर्क करता है। एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं इसके? तो टेंड्रिल के एग्जाम्पल हमें देखने को मिलते हैं जो भी गॉड फैमिली है, कुकरबिटेसी हो गया आपका, जितने भी आपके कुकुम्बर्स हो गए, वाटरमेलन्स हो गए, ये सभी गॉड फैमिली इसके अंदर इंक्लूड की जाएगी। और साथ ही हम कह सकते हैं इसमें ग्रेप वाइन हो गया, ये सभी एग्जाम्पल क्या होंगे आपके, ये इंक्लूड करेंगे टेंड्रिल्स के अंदर, राइट। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये आपका आएगा हुक्स। हुक्स की अगर हम बात करें तो हुक्स आपका कैसा होगा भाई? हुक्स आपका होता है सॉलिड। सॉलिड होने के साथ साथ ये आपका कर्व्ड स्ट्रक्चर होता है इसका। कैसा? सॉलिड और कर्व्ड स्ट्रक्चर। अच्छा, इसको हम डायग्राम से समझते हैं किस तरह से आपका स्ट्रक्चर होता है। मान के चलिए कि ये अगर ये स्टेम वाला रीजन है और यहाँ पे आपकी क्या है, लीव्स है, राइट। इस तरह से आपकी लीव्स प्रेजेंट है। अब इस लीव्स में आपका एक छोटा सा रीजन आपको दिखेगा हुक लाइक स्ट्रक्चर, इस तरह से, राइट। हम ये कह सकते हैं कि इस तरह से आपको दिखेगा हुक लाइक जो आपको स्ट्रक्चर दिखेगा, ये हुक लाइक स्ट्रक्चर जिसे हम कह सकते हैं हुक्स यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। तो ये हुक्स, इसके एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं? तो इसके एग्जाम्पल हो गया पाइनएप्पल हो गया और ह्यूगोनिया हो गया, पाइनएप्पल और आपका ह्यूगोनिया। तो यहाँ पे ये दो एग्जाम्पल हो सकते हैं जो हम कह सकते हैं कि कर्व्ड स्ट्रक्चर, सॉलिड और कर्व्ड स्ट्रक्चर यहाँ पे देखने को मिलता है। नेक्स्ट है आपका थॉर्न। थॉर्न की बात करें तो स्ट्रेट है, सॉलिड होता है, स्पाइनी और आपका पॉइंटेड होता है, राइट। स्पाइनी पॉइंटेड, जैसे आपके थॉर्न के अंदर एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, सिट्रस हो गया, बोगनवेलिया हो गया, ठीक है, एगली हो गया और आपका कह सकते हैं कैरिसा हो गया, ये सभी आपके थॉर्न के अंदर के एग्जाम्पल हो गए, राइट। नेक्स्ट है आपका बुलबिल्स। बुलबिल्स की बात करें तो ये एक्सिलरी बर्ड का ही मॉडिफिकेशन है। अब ये एक्सिलरी बर्ड का मॉडिफिकेशन है तो किस तरह से यहाँ पे बुलबिल्स यहाँ पे आपका प्रेजेंट देखने को मिलेगा, ये आपका स्टोरेज में हेल्प करता है और ये आपका प्रेजेंट होता है प्लांट में आपका, ठीक है, प्लांट में कहा, प्लांट के एक पेरेंट प्लांट्स में कह सकते हैं कि पेरेंट प्लांट्स में ये आपका प्रेजेंट होता हुआ दिखेगा, ठीक है। और वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में ये आपका हेल्प करेगा क्योंकि इसका मेन इंपॉर्टेंट स्टोरेज का काम कर रहा है, ठीक है। सो बिलबिल के एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, तो इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं आपके एगेव हो गया जिसे हम सेंचुरी प्लांट्स कहते हैं, ठीक है, या फिर आपका एग्जाम्पल इसके अंदर हो सकता है आपका डायोस, अ, कोरिया आपका हो सकता है जिसको हम येम प्लांट भी कहते हैं। तो ये आपको बुलबिल्स के अंदर के एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है आपका कैटेगरी, वो है आपका फाइलोक्लेट्स। फाइलोक्लेट्स की अगर हम बात करें सो फाइलोक्लेट्स जिसको हम आपका जेरोफाइटिक प्लांट्स कहते हैं, जेरोफाइटिक प्लांट्स जो कि रेगिस्तान जैसे एरिया पे आपको देखने को मिलेगा क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी आपका लीव्स प्रेजेंट नहीं होंगी, यानी कि आपका क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे जो लीव्स को रिड्यूस किया जाता है क्योंकि यहाँ पे वाटर्स का आपका ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसपिरेशंस ना हो, इसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ पे स्पाइन यानी कि स्केल्स लाइक आपके लीव्स प्रेजेंट होने हो, ठीक है। इसलिए यहाँ पे कह सकते हैं कि एस टू की ट्रांसपिरेशन कम हो, लॉस कम हो उसका, इसके लिए यहाँ पे आपका प्रेजेंट होंगे, ठीक है।
ये आपका किस तरह से आपके प्रेजेंट हो सकते हैं, ये फ्लैटेंड भी हो सकते हैं या आपके सिलेंड्रिकल भी हो सकते हैं। दोनों नेचर आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे हमने कहा कि ये आपके फ्लैटेंड नेचर भी हो सकता है और आपका सिलेंड्रिकल नेचर भी हो सकता है। सो फाइलोक्लेड के एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं? सबसे पहला आपका ओपनशिया। ओपनशिया फ्लैटेंड का एग्जाम्पल है जिसमें आपके छोटे छोटे स्पाइन यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं इसके मिड में, राइट। और सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर भी हो सकता है और सिलेंड्रिकल का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है आपका यूफोरबिया, राइट। ये दो एग्जाम्पल आपके हो गए किसमें, फाइलोक्लेड्स के अंदर। नेक्स्ट वन है आपका क्लेडोड। क्लेडोड की अगर हम बात करें सो क्लेडोड है आपका कहाँ प्रेजेंट होगा, ये भी जेरोफाइटिक प्लांट्स है, जेरोफाइटिक प्लांट्स हैं। अब इसमें और आपका फाइलोक्लेड्स में कंफ्यूजन नहीं करना है क्योंकि फाइलोक्लेड्स में हर एक चीज़ मॉडिफाइड हो जाती है, चाहे वो मेन ब्रांच हो या फिर उससे जुड़ी हुई आपकी ब्रांचेज हो या पेरेंट आपका ये कह सकते हैं पेरेंट्स आपकी चेन हो, राइट। तो दोनों ही आपका पेरेंट प्लांट हो या फिर आपका कह सकते हैं ब्रांच, इन दोनों में मॉडिफिकेशन दिखेगा। लेकिन क्लेडोड में इस तरह का आपका सिर्फ ब्रांच में ही मॉडिफिकेशन होगा, लेकिन इसमें प्राइमरी में आपका मॉडिफिकेशन देखने को नहीं मिलेगा। क्लेडोड के एग्जाम्पल हो सकते हैं आपके एस्पेरेगस और आपका रस्कस, ये एग्जाम्पल होंगे आपके किसके, क्लेडोड के। एस्पेरेगस यानी कि एस्पेरेगस में जब आपके रूट में मॉडिफिकेशन होता है तो हमने वहाँ देखा था एग्जाम्पल में भी हमने कि फैसिकुलेटेड रूट हमने इसको कहा था। स्टेम में जब आपका मॉडिफिकेशन होता है एस्पेरेगस के तो इसे ये किसके अंदर इंक्लूड किया जाता है, क्लेडोड्स के अंदर। अब हम आगे देखेंगे इसमें लीव्स के अंदर आएगा तो लीव्स में देखेंगे आपके स्पाइंस का आपका मॉडिफिकेशन होता हुआ दिखता है, ठीक है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं ये आपका क्लेडोट के एग्जाम्पल क्या होंगे, एस्पेरेगस और आपका रस्कस यहाँ पे एग्जाम्पल इंक्लूड करेंगे। अब थर्ड कैटेगरी आएगी स्टेम की, जो कि आपका मॉडिफिकेशन के अंदर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आएगा, ये है आपका सुबेरियल स्टेम। सुबेरियल स्टेम जिसको हमने रिप्रोडक्टिव स्टेम कहा, इसके अंदर क्या चीज़ें कि ये अंडरग्राउंड का पार्ट भी होगा और इसमें आपका एरियल पार्ट्स भी इंक्लूडेड हो सकता है, राइट। यानी कि अंडरग्राउंड पार्ट भी आएगा और आपका एरियल रीजन्स भी। इसके बेस्ट एग्जाम्पल क्या होंगे, स्टेम की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आता है आपका रनर्स, रनर्स, राइट। रनर्स की अगर हम बात करें तो रनर्स क्या होते हैं, रनर्स आपको देखने को मिलेंगे जो भी आपके ग्रासी ग्राउंड होते हैं, यानी कि जिनमें आपका ग्रासी ग्राउंड आपका किस तरह से, जैसे दूब घास हो गया है ना, तो इनमें आपको देखने को मिलेगा, आपका सेंटेलिया हो गया, ऑक्जेलिस हो गया, ये आपके वीक स्टेम होती है, हॉरिजेंटली ग्रो करेंगे सॉइल पे। देखिए जैसे इसका डायग्राम से वह बना के देखते हैं कि किस तरह से आपकी, इस तरह से हम कह सकते हैं कि यहाँ पे आपको ग्राउंड के आपका हॉरिजेंटली सॉइल के ऊपर यहाँ पे ग्रास आपका पार्ट रीजन ग्रो होते हुए दिखेगा, ठीक है। और ये आपका रूट सिस्टम हो गया नीचे, ठीक, तो ये आपको रूट्स दिखेंगे। तो इस तरह से कह सकते हैं कि रनर्स आपका दूब ग्रास या फिर ऑक्सिलिस या फिर सेंटेला, ये आपके बेस्ट एग्जाम्पल हो गए रनर्स के, राइट। सकर्स की अगर हम बात करें तो सकर में बेस्ट एग्जाम्पल है आपके पाइनएप्पल, क्राइजेंथेमम और आपका बनाना। देखिए सकर्स को हम ऐसे भी याद कर सकते हैं कि भाई आपका कैसे आपका सकर्स के अंदर आपकी चीज़ें आ सकती है, पीसीबी करके आप याद कर सकते हो, पीसीबी आप अगर चाहें तो ऐसे याद कर सकते हैं आप, ठीक है। पीसीबी यानी कि पाइनएप्पल हो गया, क्राइजेंथेमम हो गया और आपका बनाना हो गया, ठीक है। इसको डायग्राम की तरह थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से आपकी चीज़ें बन सकती हैं। ये हमने कहा कि ये आपका स्टेम वाला रीजन हो गया, ये ग्राउंड्स वाला पार्ट आ गया। यहाँ पे आपको क्या दिखेगा कि यहाँ से ये रीजन्स आपका ग्रो होके बाहर की ओर आता हुआ, राइट। यानी कि अंडरग्राउंड आपका कुछ पार्ट जो है अंडरग्राउंड है, लेकिन उसके बाद क्या हो रहा है, ये it suck the nutrients and water also, ठीक है। ये आपका वाटर और न्यूट्रिएंट्स को सक करेगा सॉइल से, और उसके बाद ये ऑब्लिकली क्या हो जाएगा, आउटवर्ड, यानी कि बाहर की ओर आएगा। कैसे आएगा, ऑब्लिकली जब ये आउटवर्ड आना स्टार्ट करेगा तो इस तरह से कह सकते हैं ये आपका सकर, यानी कि सकर क्या सक कर रहा है भैया आपका न्यूट्रिएंट्स और वाटर। तो इस तरह का नेचर यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके एग्जाम्पल क्या, पीसीबी करके हम याद रिलेट कर सकते हैं। पीसीबी से आपको थोड़ा ईजी रहेगा इसको याद करने के लिए, तो पीसीबी से इस पॉइंट को याद कर सकते हैं, पाइनएप्पल, क्राइजेंथेमम और आपका बनाना, राइट। नेक्स्ट है आपका एग्जाम्पल, नेक्स्ट स्टेम हम कह सकते हैं आपका सुबेरियल स्टेम के अंदर का जो पार्ट है ये है आपका स्टोलन। स्टोलन की अगर हम बात करें तो स्टोलन मेन स्टेम है जो कि ग्रो होती है सॉइल के अंदर, है ना। मेन स्टेम कहाँ होगी, सॉइल के अंदर ग्रो होते हुए दिखेगी। और इसमें क्या होगा, स्टोलन से लग रहा है कि चीज़ें हम जिसे हम इजीली हम कह सकते हैं कि आपके छोटे से बकेट में भी अगर हमने ग्रो किया तो उसमें भी आपका ग्रो हो जा रहा है इजीली, और हमें कैरी करने में one place to another place अगर हम जा रहे हैं तो इस तरह से हम कैरी करने में भी ईजी हो सकता है। ऐसे हम चीज़ों को रिलेट कर सकते हैं जिससे हमें ईजिली याद हो। स्टोलन का बेस्ट, बेस्ट एग्जाम्पल क्या हो सकता है, तो ये एग्जाम्पल हो गया आपका मिंट हो गया, जैस्मिन हो गया, कोलोकेसिया हो गया और नेरियम हो गया, राइट। सो स्टोलन में बेस्ट एग्जांपल क्या, मिंट, मिंट पुदीना आपने घरों पे आपका ग्रो किया होगा, या फिर आप देखते हैं बहुत बार हम मिंट को आपका गमले में भी ग्रो कर लेते हैं, है ना, या बकेट में आप ग्रो कर लीजिए, या फिर आप किसी मग में आप ग्रो कर लीजिए, या इजीली आपका ग्रो होता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि स्टोलन, मिंट हो गया, जैस्मिन, कोलोकेसिया और आपका नेरियम आपके बेस्ट एग्जाम्पल होंगे। नेक्स्ट है आपका ऑफसेट। ऑफसेट्स की अगर हम बात करें, कुछ ऐसे प्लांट्स जिनके आपके इंटरनोड बहुत ही आपके शॉर्ट होते हैं, यहाँ पे नोड्स भी कंटेन होंगे, यानी कि टफ ऑफ रूट्स यहाँ पे होगा, और आप क्या कह सकते हैं कि यहाँ पे आपके क्या इंटरनोड बहुत ही शॉर्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। देखिए एक डायग्राम के थ्रू इसको समझते हैं ऑफसेट के किस तरह से आपको देखने को मिल सकता है। ये रीजन हो गया, ठीक है, इस तरह से आपको दिखेगा यहाँ पे ऑफसेट, है ना। यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ पे ऑफसेट यानी कि ये वेजिटेटिव प्रोपगेशन वाला पार्ट हो गया, this one is tuft of roots हो गया, और आपका ये ऊपर आपकी लीव्स प्रेजेंट होती हैं। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो ये ऑफसेट है आपकी, ऑफसेट एम की स्टेम रिड्यूस हो जाती है, एक डिस्क लाइक यहाँ पे बन जाती है, इसमें नोड इंटरनोड तो प्रेजेंट है यहाँ पे नो डाउट, ठीक है, यानी कि आपका ऑफसेट यानी कि टफ्ट ऑफ लीव्स आपके कह सकते हैं, राइट। तो बेस्ट एग्जाम्पल इसका क्या होगा, एग्जाम्पल है आपका जैसे एक और दिया हो गया, एक और दिया, ये आपका टेरर ऑफ बंगाल्स भी इसे कहते हैं, इसे हम ब्लू डेविल्स भी कहते हैं, राइट, ब्लू डेविल के साथ साथ। और दूसरा एग्जाम्पल आपका इंपॉर्टेंट हो सकता है आपका पिस्टिया, राइट। सो इकॉर्निया और आपका पिस्टिया, ये बेस्ट एग्जाम्पल हो गया आपके कौन से इसके ऑफसेट्स के। तो यहाँ पर हमने कंप्लीट किया मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम के बारे में। तो ये एक कंप्लीट हम डिटेल्स कह सकते हैं कि स्टेम किस तरह से यहाँ पे स्टेम शूट सिस्टम का पार्ट कैसे है, आप टाइप्स क्या होते हैं इसके और इसके मॉडिफिकेशन और इसके डिटेल के बारे में समझा। I hope you understand very well.